YouTube channel PARIKSHA SAHPATHI में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। Good evening to all of you. मैं रितु। चलिए, जो हम तैयारी अपनी library की कर रहे थे, DSSSB की library की जो क्वेश्चन आप कर रहे थे वो अब कंटिन्यू रहेगी। आपकी जो क्लास चल रही थी, दो दिन आपको क्लास नहीं मिली, उसके लिए सॉरी। चलिए, आप सबने भी नवरात्रि के फास्ट रखे होंगे, बहुत से बच्चे हैं जो नवरात्रि के फास्ट रखते हैं। तो अब आपके जो फास्ट है वो खुल चुके हैं। अब हम जो अपनी तैयारी कर रहे हैं वो अब इस फिर से हम जो तैयारी चल रही थी हमारी, दोबारा से वो तैयारी हम करने जा रहे हैं। चलिए, एक और बात आपके लिए, जो आप यूजीसी नेट की जो आपको क्लास मिल रही है, क्वेश्चन आपको करवाए जा रहे हैं, तो आप याद से वो क्लास भी आप अटेंड कीजिए। वो क्लास में जो क्वेश्चन करवाए जा रहे हैं वो क्वेश्चन भी आप कीजिए, वो भी आपके लिए इम्पोर्टेंट है, इम्पोर्टेंट आपके लिए है। तो सभी क्लास जो आप library से रिलेटेड आप जितने भी क्वेश्चन निकाल लोगे, जितने भी आपके library के क्वेश्चन है, वो नेट के हो, इसरो के हो आपके, या फिर जो राजस्थान, राजस्थान के आपके library के क्वेश्चन होते हैं, kvs, DSSB और जो और भी आपके एटसेट्रा एमपी वगैरह सभी के जो आपके library के क्वेश्चन है सभी के आप निकालिए, जिससे जो आपकी प्रिपरेशन है वो बेटर हो और अच्छी आपकी प्रिपरेशन हो। कहीं से भी आपको मिले DSSB के क्वेश्चन वो आप कीजिए। जितने ज़्यादा आप क्वेश्चन निकाल लोगे उतनी ज़्यादा आपकी जो तैयारी होगी वो अच्छी होगी। कहीं से भी फिर आपका क्वेश्चन आ जाए किसी भी, तो उस आपको उस क्वेश्चन का आप आंसर आपको पता होगा और आपके चांसेस क्या है, आपकी जो सिलेक्शन के चांसेस है वो ज़्यादा आपके होंगे। तो इसलिए अपनी जो तैयारी है वो आप अच्छे से कीजिए। जो क्वेश्चन आपको करवाए जा रहे हैं उन उन्हें आप करते रहिए और जो पीछे आपके जो पहले जो क्लास आपके अब तक हो चुकी है उन क्लास को भी आप कीजिए। चलिए, आज का हम फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब हम चलिए, हमारा आपका आज का जो क्वेश्चन है, question number first, match the following. Match the following वाला आपका क्वेश्चन है। निम्नलिखित को सुमेलित आपको करना है। तो लिस्ट फर्स्ट और लिस्ट सेकंड आपको दी गई है। तो लिस्ट फर्स्ट जो आपकी सूची फर्स्ट में आपको दिया गया है, सूची फर्स्ट में क्या है आपका, सूची फर्स्ट अब आपका <clears throat> हाफ टोन, हाफ टोन आपका दिया गया है। तो हाफ टोन क्या होगी, हाफ टॉप आपकी है इमेजिंग विद डेंसिटीज वेरिंग, परिवर्तित सघनता के साथ छविकरण। दूसरा आपका है थ्रेशोल्ड, दूसरा है आपका थ्रेशोल्ड। तो थ्रेशोल्ड क्या होगा, थ्रेशोल्ड है आपका Minimum level to detect a signal, signal पहचान हेतु न्यूनतम स्तर। फिर आपका सी एमुलेशन, जो आपका है एमुलेशन, तो एमुलेशन क्या होगा? एमुलेशन आपका होता है translate instruction from original software to new platforms, अनुदेशों को मौलिक सॉफ्टवेयर से नए प्लॉट, नए जो आपका प्लेटफॉर्म पर अनुवाद करता है। फिर आपका डी है माइग्रेशन, माइग्रेशन क्या होता है? ये आपका यह है माइग्रेशन। तो माइग्रेशन क्या होता है? माइग्रेशन आपका होगा transfer of digital material, digital सामग्री का स्थानांतरण। तो जो आपका इस फर्स्ट क्वेश्चन का जो आपका सीक्वेंस बनता है, सीक्वेंस बनेगा आपका सेकंड, फोर्थ, फर्स्ट और थर्ड, ये आपका सीक्वेंस है। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का सेकंड, फोर्थ, फर्स्ट, थर्ड आपका सीक्वेंस है। चलिए नेक्स्ट पेज पर देखते हैं कौन से ऑप्शन में आपको ये सीक्वेंस दिया गया है। नेक्स्ट पेज पर आपके ऑप्शन दिए गए हैं। ऑप्शन ए, अब आपका option A first third fourth second, option B third second fourth first, option C second fourth first third, option D second first third fourth. तो राइट आंसर क्या आपका? Answer C second fourth first third, option C आपका राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेकंड आपका दिया है। इसे थोड़ा सा हम बड़ा कर लेते हैं जिससे आपको अच्छे से आपको दिखे क्वेश्चन। क्वेश्चन सेकंड में आपका दिया गया है मैच द फॉलोइंग, निम्नलिखित को आपको सुमेलित करना है। लिस्ट फर्स्ट दी गई है आपको, लिस्ट सेकंड से इसका मिलान करना है। लिस्ट फर्स्ट और लिस्ट सेकंड का मिलान आपको करना है। तो इसमें सबसे पहले जो आपका लिस्ट फर्स्ट में दिया गया आपका the assessment device that appears to measure the subject matter it पर मैटर it support to, मूल्यांकन विधि जो कि विषय सामग्री का माप करती है जिसे जिससे वह संबंधित है। तो किससे वह संबंधित है? वो संबंधित आपकी है फेस वैलिडिटी से। किससे? फेस वैलिडिटी से, फेस वैधता से ये आपकी संबंधित है। फिर आपका B the device in which individual test score predicts the probable behaviour on a second variable, मूल्यांकन विधि जिसमें व्यक्तियों का टेस्ट स्कोर द्वितीय चर के आधार पर संभावित व्यवहार की भविष्यवाणी करता है। किसकी भविष्यवाणी करता है? तो किसकी करता है? वो भविष्यवाणी आपकी करता है क्राइटेरियन रिलेटेड, क्राइटेरियन रिलेटेड मापदंड संबंधी वैधता। फिर आपका है सी, सी में आपका दिया गया है the assessment device which adequately measure the Measure the major dimension of the behaviour under consideration. मूल्यांकन विधि जो कि विचारणीय व्यवहार के प्रमुख आयामों को पूर्ण रूपेण पूर्ण रूपेण मापता है। तो क्या मापता है? वो नापता है आपका कंटेंट वैलिडिटी, अंतर वस्तु वैधता। फिर आपका D, the assessment device which appears to measure the general elements it purports to measure. मूल्यांकन विधि जो कि सामान्य तत्वों को मापता नजर आता है जिसे उसी को नापना है। तो नापना क्या है इसका राइट है। अब आपका जो लास्ट बचता है कंस्ट्रक्ट वैलिडिटी, कंस्ट्रक्ट वैधता। तो सीक्वेंस क्या बना? सीक्वेंस आपका बनता है क्वेश्चन सेकंड का फोर्थ, थर्ड, फर्स्ट और सेकंड आपका सीक्वेंस है। फोर्थ, थर्ड, फर्स्ट, सेकंड ये आपका सीक्वेंस होगा। चलिए नेक्स्ट पेज पर अब हम इसके ऑप्शन देखते हैं। ऑप्शन दिया गया अब आपका ऑप्शन है, चलिए क्वेश्चन सेकंड के ऑप्शन अब हम देख रहे हैं। ऑप्शन ए, ऑप्शन ए में आपको दिया गया है first, second, fourth, third. Option B second, first, third, fourth. Option C fourth, third, first, second. Option D third, first, second, fourth. तो राइट आंसर क्या है? राइट आंसर आपका option C fourth, third, first, second. Option C इसका राइट आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है question number third. Next question है क्वेश्चन नंबर थर्ड आपका। क्वेश्चन थर्ड आपका दिया गया है, <clears throat> सॉरी क्वेश्चन थर्ड में है मैच द फॉलोइंग, निम्नलिखित को सुमेलित कीजिए। लिस्ट फर्स्ट और लिस्ट सेकंड आपके है, सूची फर्स्ट और सूची सेकंड। कोडिंग आपका दिया गया, लिस्ट फर्स्ट का आपका कोडिंग है, तो कोडिंग जो आपका ये किससे इसका मिलान होगा? तो कोडिंग जो होता है आपका message to a signal, signal के लिए क्या होता है? मैसेज होता है। फिर आपका बी, बी पर आपका नॉइज़ दिया गया है, तो नॉइज़ क्या है? नॉइज़ आपका है received signal not the one transmitted, signal प्राप्त किया लेकिन संप्रेषित सिग्नल नहीं प्राप्त किया। सी है अब आपका एंट्रोपी, एंट्रोपी क्या होता है? एंट्रोपी आपका होता है measure to of uncertainty, measure of uncertainty, अनिश्चितता का माप। फिर आपका डी बचता है इक्वी, इक्वोवोकेशन, इक्विवोकेशन आपका है, तो इक्विवोकेशन क्या होता है? इक्विवोकेशन आपका होगा measure of closeness of relationship, संबंधों की समीपता का माप। तो इसका जो सीक्वेंस आपका बनता है क्वेश्चन थर्ड का, थर्ड फर्स्ट ये आपका सीक्वेंस है, थर्ड फर्स्ट फोर्थ और सेकंड आपका सीक्वेंस होगा, थर्ड फर्स्ट फोर्थ सेकंड। चलिए नेक्स्ट पेज पर आपके ऑप्शन दिए गए हैं। ऑप्शन ए क्वेश्चन थर्ड का ऑप्शन है आपका fourth second third first, option B second third fourth first, option C first second third fourth, option D third first fourth second. तो राइट आंसर क्या है? राइट जो आंसर है आपका option D third first fourth second. Question third का ऑप्शन डी राइट आंसर होगा। क्वेश्चन थर्ड का ऑप्शन डी क्या आपका राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है question number fourth. Question fourth आपका दिया गया मैच द फॉलोइंग वाला आपका क्वेश्चन है। निम्नलिखित को आपको सुमेलित करना है। लिस्ट फर्स्ट और लिस्ट सेकंड दी गई है, सूची फर्स्ट और सूची सेकंड दी गई है। पहला ए है अब आपका every unit of population has equal chance of being selected. जनसंख्या की सॉरी आज थोड़ा गला खराब है। जनसंख्या की प्रत्येक इकाई को चयन होने का बराबर अवसर होता है। तो अवसर जो होता है इसका किसके साथ आपका लिस्ट सेकंड से मैच करेगा, ये आपका करता है रैंडम सैम्पलिंग, रैंडम सैम्पलिंग से। फिर आपका B every ninth case is selected from the list of population. जनसंख्या सूची से प्रत्येक केस का चयन करना, तो ये क्या होगा, ये आपका होता है सिस्टमेटिक सैम्पलिंग, व्यवस्थित सैम्पलिंग। सी अब आपका units are randomly selected from the sub groups, sub groups उप, ये सब ग्रुप्स है आपका, सब ग्रुप्स उप समूह से इकाई का रैंडमली चयन करना। तो जो चयन करता है वो किससे करेगा, स्ट्रेटिफाइड सैम्पलिंग, ये आपका फोर्थ पर होगा। फिर आपका डी है जियोग्राफिक एरिया बेस्ड यूनिट, भौगोलिक क्षेत्र आधारित इकाई, तो ये आपका होता है क्लस्टर सैम्पलिंग, क्लस्टर सैम्पलिंग। तो सीक्वेंस आपका बनता है क्वेश्चन फोर्थ का जो सीक्वेंस बना थर्ड, थर्ड फर्स्ट फोर्थ और सेकंड आपका सीक्वेंस है। चलिए नेक्स्ट पेज पर आपके ऑप्शन में देखते हैं कौन से ऑप्शन में आपको ये सेम सीक्वेंस आपका दिया गया है। ऑप्शन ए अब आपका first fourth third second, option B fourth second first third, option C third first fourth second, option D second third fourth first. तो राइट आंसर क्या होगा, राइट आंसर आपका third first fourth second, option C इसका राइट आंसर होगा। ऑप्शन सी क्या आपका राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव।
क्वेश्चन फाइव आपका दिया गया है मैच द फॉलोइंग, निम्नलिखित को सुमेलित कीजिए। लिस्ट फर्स्ट है आपकी, लिस्ट सेकंड है, सूची फर्स्ट और सूची सेकंड इसमें दिया गया है। तो सूची जो फर्स्ट है, सूची फर्स्ट में आपका दिया गया है approach of measuring two opposite sets of items, समूहों को मापने का अधिगम। तो जो समूहों को जो मापने का जो अधिगम है वो क्या होगा, वो आपका है सुमेलेटेड स्केल, समाकलित स्केल। फिर आपका बी है approach of measurement yielding a single scope, एकल स्कोर प्राप्त करने के लिए मापने का अभिगम। तो ये आपका होता है संचित scale, cumulative scale, cumulative scale. फिर आपका सी है approach of measurement adopting bipolar objective rating to study a social phenomena, मापने का अधिगम जिसमें सामाजिक घटनाओं के अध्ययन हेतु द्विपक्षीय उद्देश्य पूर्ण रेटिंग अपनाई जाती है। तो पूर्ण रेटिंग जो अपनाई जाती है वो किसमें अपनाई जाती है, ये आपकी अपनाई जाती है सिमेंटिक डिफरेंशियल स्केल। फिर आपका डी पर बचता है approach to measure interaction pattern among close associates in a variety of group, विभिन्न विभिन्न ग्रुपों में घनिष्ठ सहयोगियों के बीच अंतःक्रिया पैटर्न मापने का अभिगम। तो ये आपका होगा सोशियोमेट्रिक स्केल, समाजी जो समाजी मितीय स्केल से। तो इसका जो सीक्वेंस आपका बनता है क्वेश्चन फाइव का, फोर्थ, सेकंड, फर्स्ट और थर्ड से आपका सीक्वेंस बनेगा। चलिए नेक्स्ट आप पेज पर आपका सीक्वेंस देखते हैं। Option A second third first fourth, option B third first fourth second, option C first second fourth third, option D second first second first third. तो राइट आंसर क्या है, राइट आंसर आपका ऑप्शन डी है fourth second first third, option D इसका राइट आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अब नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है question number six. Question number six आपका दिया गया है the normal curve, the normal curve in a distribution is, वितरण में सामान्य वक्र है। तो वितरण में सामान्य वक्र क्या है, पहला आपका दिया गया है, पहला क्या है आपका इसमें जो आपका पहला है symmetrical bell shaped continuously curve, symmetrical, ये आपका सिमेट्रिकल बेल आकार कंटिन्यूअस कर्व, कंटिन्यूअस कर्व आपका दिया गया है। सेकंड है asymmetrical bell shaped continuously curve. तीसरा है आपका सिमेट्रिकल बेल आकार कर्व जो कि एक्स एक्सिस को छूता नहीं है। D bell shaped curve, bell shaped curve. तो इसमें कौन सा आपका जो वितरण में यानी नॉर्मल कर्व है, किसमें, डिस्ट्रीब्यूशन में, तो वितरण में सामान्य वक्र आपसे पूछा गया है। तो सामान्य वक्र कौन कौन सा होगा, एक तो आपका होगा सिमेट्रिकल बेल, बेल आकार कंटिन्यूअस कर्व, फिर आपका दूसरा है सिमेट्रिकल बेल आकार कर्व जो कि एक्स एक्सिस को छूता नहीं है। तो पहला और तीसरा जो होगा इसका सही है, जो कि नॉर्मल कर्व है, किसमें, डिस्ट्रीब्यूशन में, वितरण में सामान्य वक्र आपका है। तो ऑप्शन इसका जो, चलिए अब इसके ऑप्शन देखेंगे हम। अब नेक्स्ट पेज पर आपके ऑप्शन दिए गए हैं। ऑप्शन ए है अब आपका फर्स्ट फोर्थ आर करेक्ट, पहला चौथा सही है। Option B first and third are correct, पहला और तीसरा सही है। Option C second and fourth are correct, दूसरा और चौथा सही है। Option D first is correct, पहला सही है। तो राइट आंसर क्या होगा, राइट आंसर आपका option B second and third are correct, पहला और तीसरा सही है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। ऑप्शन बी क्या आपका राइट आंसर होगा। तो क्वेश्चन जो सिक्स्थ है, क्वेश्चन सिक्स्थ का ऑप्शन बी राइट आंसर है। क्वेश्चन सिक्स्थ का ऑप्शन बी आपका राइट आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे अब हम। नेक्स्ट अब आपका question number seven, question number seven आपका दिया गया है। क्वेश्चन सेवन में अब आपका R D B M S are advantageous as they, R D B M S लाभप्रद होते हैं क्योंकि वे पहला आपका है मैनेज एंड मेंटेन, प्रबंध और रख रखाव करते हैं। दूसरा है represent data in the form of tablets, सारणी के रूप में डाटा प्रदर्शन करते हैं। तीसरा facilitate handling of objects rather than records, अभिलेखों की अपेक्षा वस्तुओं का संचालन करते हैं। डी चौथा है अब आपका are developed with mathematic theory of relation, अंतर संबंध मैथमेटिक सिद्धांत से विकसित होते हैं। तो इसका जो आपका R D B M S लाभप्रद होते हैं वे क्या होता है, क्योंकि क्यों होते हैं, तो इसका रीज़न आपसे पूछा क्योंकि वे क्या जो रिप्रेजेंट करता है तो आपका data in the form of table, सारणी के रूप में डाटा प्रदर्शन करते हैं। दूसरा जो आपका है, दूसरा इसमें होता है are developed with mathematic theory of relation, अंतर संबंध मैथमेटिक्स सिद्धांत से विकसित होते हैं। तो दूसरा और जो आपका चौथा होगा इसका सही होगा। चलिए अब पेज है आपका नेक्स्ट पेज पर ऑप्शन है।
Option A first fourth are correct, पहला चौथा सही है। Option B second third are correct, दूसरा तीसरा सही है। Option C second fourth are correct, दूसरा चौथा सही है। Option D third fourth are correct, तीसरा चौथा सही है। तो राइट आंसर क्या है इसका? राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन सी सेकंड और जो फोर्थ है आपका इसी में दिया गया है जो कि सही है। नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट। क्वेश्चन एट है which one of the following is not an operation involve in quality circles. निम्नलिखित में से कौन गुणवत्ता चक्र की प्रक्रिया में सम्मिलित नहीं है? ये क्वेश्चन जो आपका है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Question number eight. Option A problem identification समस्या पहचान। ऑप्शन बी प्रॉब्लम सिलेक्शन समस्या चयन। ऑप्शन सी सॉल्यूशन रिकमेंडेशन हल संस्तुति। ऑप्शन डी प्रॉब्लम शिफ्टिंग समस्या स्थानांतरण। तो जो क्वेश्चन एट है उसका राइट आंसर क्या आपका? प्रॉब्लम शिफ्टिंग समस्या स्थानांतरण। क्वेश्चन एट इंपॉर्टेंट आपका क्वेश्चन है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन अब आपका क्वेश्चन नंबर नाइन। क्वेश्चन नाइन अब आपका दिया गया है द फॉर्मूला के एस प्लस ये आपका triangle A triangle I equal triangle I equal आपका होगा के क्वेश्चन में आपका एस प्लस ये आपका एंगल है, एंगल आपका है ट्रायंगल फॉर समेशन ऑफ ये आपका Information is propound बाय किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया? सूचना संकलन हेतु फॉर्मूला आपको दिया गया है, तो बताइए कौन सा होगा? ये क्वेश्चन आपका इंपॉर्टेंट है, ये भी इस तरह के क्वेश्चन आपके आते हैं। Option A Claude Shannon, option B George Gerbner, option C Charles Osgood, option D Mandy Brooks. तो राइट आंसर क्या होगा? राइट आंसर है इसका मैंडी ब्रुक्स। क्वेश्चन नाइन का ऑप्शन डी मैंडी ब्रुक्स जो होगा इसका राइट आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन। क्वेश्चन टेन में दिया गया है web of science covers. Web of science में क्या सम्मिलित है? तो बताइए जो वेब ऑफ साइंस में क्या सम्मिलित होता है, क्या कवर किया जाता है? ऑप्शन ए साइंसेज विज्ञान, ऑप्शन बी सोशल साइंसेज सामाजिक विज्ञान, option C arts of humanities कला एवं मानविकी, option D all the above उपरोक्त सभी। तो राइट आंसर क्या है आपका? ऑल द अबव, जो सभी के सभी इसमें आपके सही है। साइंस भी आपका सही है, सोशल साइंस भी आता है और आर्ट्स ऑफ ह्यूमैनिटीज, तो जो तीनों के तीनों इसका आंसर होता है। तो ऑल द अबव क्या आपका राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर इलेवन।
What does encrypting a file mean? किसी फाइल को एनक्रिप्ट करने से क्या अभिप्राय है? तो बताइए किसी फाइल को जो आप एनक्रिप्ट करते हो तो उसका अभिप्राय क्या होता है? Option A set the read only property, केवल पढ़ने संबंधी गुण को निश्चित करता है, निश्चित आपका करता है। फिर आपका बी है हाइडिंग द फाइल, फाइल को छुपाता है, फाइल को क्या करता है? छुपाता है। Option C set a password, password निश्चित करना। Option D scrambling the content, विषय वस्तु का जोड़ तोड़ करना, विषय वस्तु का जोड़ तोड़ करना। तो राइट आंसर क्या होगा? क्वेश्चन इलेवन का राइट आंसर आपका स्क्रैम्बलिंग द कंटेंट, विषय वस्तु का जोड़ तोड़ करना। तो क्वेश्चन इलेवन का ऑप्शन डी राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। क्वेश्चन ट्वेल्व आपका दिया गया which of the following identifies user by a login permission to a licence site. निम्नलिखित में से कौन प्रयोक्ता के अनुज्ञप्त साइट के लॉगिन अनुमति द्वारा पहचान करता है? पहचान आपका करता है। तो बताइए क्या पहचान करता है? ऑप्शन ए अब आपका ऑप्शन ऑथोराइजेशन प्राधिकरण, ऑप्शन बी ऑटोमेट ऑटो ऑटोमिकेशन या आपका है ऑटोमिकेशन, तो जो ऑटोमिकेशन यानी प्रमाणीकरण। Option C digital signature, digital हस्ताक्षर। Option D all the above, उपयुक्त सभी। तो राइट आंसर क्या आपका? राइट आंसर है ऑटोमेटिशन प्रमाणीकरण। तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है और इम्पोर्टेंट आपका क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन अब आपका क्वेश्चन नंबर थर्टीन। क्वेश्चन थर्टीन में दिया गया है papyrus was used as a writing material by, लेखन सामग्री के रूप में पेपायरस का उपयोग किसके द्वारा किया गया था? पहला ए है अब आपका समेरियन सुमेर वासियों, दूसरा है आपका बी इटालियंस इटली वासियों, सी इजिप्टियंस निवासी, डी है आपका एसीरियंस एसी एसरिया वासी। तो राइट आंसर क्या होगा? क्वेश्चन फिफ्टी थ्री का राइट आंसर क्या है? तो क्वेश्चन फिफ्टी थ्री का राइट आंसर है अब आपका इजिप्टियंस निवासी जो होगा इसका राइट आंसर है। क्वेश्चन थर्टीन का ऑप्शन सी इजिप्टियंस या निवासी जो होगा इसका राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन। क्वेश्चन फोर्टीन है असर्शन आपका है, असर्शन वाला ये क्वेश्चन है आपका। असर्शन है there is criticism by academicians and scientist on the use of impact factor as a measure of importance. अभिकथन है विद्याविदों और वैज्ञानिकों द्वारा महत्व के मापन के रूप में इम्पैक्ट फैक्टर के प्रयोग की आलोचना की गई है। रीजन Impact factor is a general matrix and can not be used to assess quality of individual research. तर्क है आपका इम्पैक्ट फैक्टर एक जनरल मापिया है और व्यक्तिगत शोध की गुणवत्ता परख के लिए इसका प्रयोग नहीं किया जाता है। तो प्रयोग क्या नहीं किया जाता है। आगे अब आपके ऑप्शन दिए गए हैं। Option A, A is false but R is true, A गलत है लेकिन आर सही है। Option B both A and R are true, A और आर दोनों सही है। Option C both A and R are false, A और आर दोनों गलत है। Option D A is true but R is false, A सही है लेकिन आर गलत है। तो राइट आंसर क्या होगा आपका? Both A and R are true, A और आर दोनों क्या आपके सही है, तो ऑप्शन बी जो होगा इसका राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन आपका दिया गया असर्शन है all research require hypothesis to be proposed and tested. अभिकथन है सभी प्रकार के शोध में अभिकल्पन प्रस्तावित और परीक्षण किए जाने अपेक्षित होते हैं। Reason no research is complete without testing of hypothesis. तर्क है आपका अभिकल्पों के परीक्षण के बिना कोई शोध पूरा नहीं होता है। कोई भी जो शोध होता है वो क्या नहीं होता, कंप्लीट नहीं होता, पूरा आपका नहीं होता। आगे अब आपका ऑप्शन है option A, A is false but R is true, A असत्य है किंतु आर सत्य है। Option B both A and R are false, A और आर दोनों असत्य है। Option C A is true but R is false, A सत्य है लेकिन आर गलत है। Option D both A and R are true, A और आर दोनों सत्य है। तो राइट आंसर क्या होगा इसका? राइट आंसर क्या होगा इसका? राइट आंसर है आपका option B both A and R are false, A और आर दोनों क्या आपके असत्य है, तो ऑप्शन बी जो होगा इसका राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे अब हम। नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन आपका क्वेश्चन है। क्वेश्चन सिक्सटीन में आपका दिया गया है असर्शन वाला, ये आपका क्वेश्चन है। असर्शन है historical research has been regarded to be truly scientific by many authorities. अभिकथन है बहुत से ऐतिहासिक शोध को विशुद्ध रूप से वैज्ञानिक माना गया है। Reason historical evidences can be replicated. तर्क है आपका ऐतिहासिक शोध को दोहराया जा सकता है। तो जो ऐतिहासिक जो शोध है उसको क्या किया जा सकता है आपका, दोहराया जा सकता है। एविडेंस को क्या रिप्लिकेटेड होता है ये आपका दोहराया जा सकता है। आगे अब आपके ऑप्शन है option A Both A and R are true, A और आर दोनों सत्य है। Option B A is false but R is true, A असत्य है किंतु आर सत्य है। Option C both A and R are false, A और आर दोनों असत्य है। Option D A is partially true but R is true, A आंशिक रूप से सत्य है किंतु आर सत्य है। तो राइट आंसर क्या होगा? राइट आंसर आपका option C both A and R are false, A और आर दोनों क्या आपके असत्य है। तो ऑप्शन सी जो होगा इसका राइट आंसर आपका है। चलिए नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है question number seventeen. Question number seventeen आपका दिया गया है वाई टू साइट, उद्धरण किस लिए दिए जाते हैं? जो उद्धरण होते हैं वो किस लिए दिए जाते हैं? पहला आपका है एक्नॉलेजिंग द सोर्स, स्रोत को अभिस्वीकार करने के लिए। दूसरा है अब आपका क्रेडिटिंग द ओरिजिनल आइडियाज़, मौलिक विचारों को मान्यता देने के लिए। तीसरा है सब्सटेंटिएट फाइंडिंग, निष्कर्षों को साबित करना। चौथा है आपका फॉर पॉपुलराइजिंग साइटेड सोर्सेज, उद्धृत स्रोतों की लोकप्रिय के लिए, तो लोकप्रियता के लिए। तो इसका जो आपका है क्वेश्चन जो आपका दिया गया क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, क्वेश्चन सेवनटीन का राइट आंसर क्या होगा? इसका जो राइट आंसर आपके ऑप्शन इसमें आपके दिए गए हैं। आगे जो नेक्स्ट पेज है इसमें आपके ऑप्शन मिलेंगे। तो इसमें जो आपका सही है एक्नॉलेजमेंट द सोर्स, स्रोत को अभिस्वीकार करने के लिए। दूसरा आपका क्रेडिटिंग द ओरिजिनल आइडियाज और तीसरा है सब्सटेंटिव फाइंडिंग। तो पहला, दूसरा और तीसरा आपका सही होगा। दैट मीन जो आपका फोर्थ दिया गया इसे छोड़ के बाकी तीन आपके सही है। चलिए नेक्स्ट पेज पर आपके ऑप्शन देखेंगे। Option A first second and fourth are correct, पहला दूसरा और चौथा सही है। Option B first second and third are correct, पहला दूसरा तीसरा सही है। Option C second third and fourth are correct, दूसरा तीसरा और चौथा सही है। Option D all are correct, सभी क्या आपके सही है। तो राइट आंसर क्या है इसका? राइट आंसर है आपका option B first second and third are correct, पहला दूसरा तीसरा सही है। ऑप्शन बी राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है अब आपका क्वेश्चन नंबर एटीन। क्वेश्चन एटीन में दिया गया अब आपका dictionary of national biography DNB contains biography of prominent people of. राष्ट्रीय जीवनी शब्दकोश डीएनबी में किन विशिष्ट व्यक्तियों की जीवनियाँ दी गई है? ऑप्शन ए ऑल नेशन, सभी राष्ट्रों की। ऑप्शन बी यूरोपियंस, यूरोपियन की। ऑप्शन सी अमेरिकन्स, अमेरिकन की। ऑप्शन डी ब्रिटिशर्स, ब्रिटिशर्स की। तो इसका राइट आंसर क्या है? इसका राइट आंसर आपका ब्रिटिशर्स, ऑप्शन डी ब्रिटिशर्स की इसका राइट आंसर होगा। ऑप्शन डी क्या आपका राइट आंसर है। ये क्वेश्चन आपका वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर एटीन। नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है नेक्स्ट क्वेश्चन क्या अब आपका क्वेश्चन नंबर 19, क्वेश्चन 19 आपका दिया गया है the production of mental reflection and imagination is known as. मानसिक प्रतिबिंब और कल्पना के उत्पादन को क्या कहते हैं? ऑप्शन ए Information सूचना, ऑप्शन बी आइडिया विचार, ऑप्शन सी डेटा आंकड़े, ऑप्शन डी नॉलेज ज्ञान। तो राइट आंसर क्या होगा इसका? राइट आंसर आपका है आइडिया, विचार जो होगा इसका राइट आंसर है आइडिया या फिर विचार जो होता है आपका इसके राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन अब आपका क्वेश्चन नंबर 20, क्वेश्चन 20 आपका असर्शन वाला ये आपका क्वेश्चन है। असर्शन है India's contribution to L I S literatures is decreasing. अभिकथन है एल आई एस साहित्य में भारत का योगदान कम हो रहा है। Reason authors find it more convenient to get their articles published in open access journals. कारण है लेखक गणों ओपन एक्सेस पत्रिकाओं में अपने लेख प्रकाशित करवाना ज़्यादा सुविधाजनक पाते हैं, ज़्यादा क्या आपके सुविधाजनक पाते हैं। नेक्स्ट अब आपके ऑप्शन दिए गए हैं। Option A both A and R are true, A और आर दोनों सत्य है। Option B A is false but R is true, A असत्य है परंतु आर सत्य है। ऑप्शन सी, ऑप्शन सी अब आपका दिया गया है both A and R are false, A और आर दोनों सत्य असत्य है। Option D A is true but R is false, A सत्य है परंतु आर असत्य है। तो राइट आंसर क्या आपका? राइट आंसर है इसमें option B A is false but R is true, A असत्य है परंतु आर सत्य है। तो ऑप्शन बी जो होगा इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 21, क्वेश्चन 21 दिया गया आपका असर्शन है semantic web is an extension of W W W in which web content can not be expressed in natural language. अभिकथन है सिमेंटिक वेब डब्ल्यू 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 का विस्तार ही है जिसमें वेब विषय वस्तु को प्राकृतिक भाषा में अभिव्यक्त नहीं किया जा सकता। रीज़न है semantic web can be easily associated with spider web. कारण सिमेंटिक वेब को स्पाइडर वेब के साथ आसानी से संबंधित किया जा सकता है, आसानी से क्या आपका संबंधित किया जाता है। नेक्स्ट आपके ऑप्शन दिए गए हैं ऑप्शन ए, ऑप्शन ए अब आपका both A and R are false, A और आर दोनों असत्य है। Option B A is true but R is false, A सत्य है परंतु आर असत्य है। Option C both A and R are true, A और आर दोनों सत्य है। Option D A is false but R is true, A असत्य है परंतु आर सत्य है। तो राइट आंसर क्या आपका? राइट आंसर है आपका दोनों के दोनों जो ए आर है आपके असत्य है, फॉल्स है। नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 22, क्वेश्चन 22 दिया गया आपका असर्शन है, mean median and mode are the simple techniques to get exact average for data analysis in research. अभिकथन है, शोध में डेटा विश्लेषण के लिए सही सही औसत पाने हेतु माध्य, माध्यिका और बहुलक सरल तकनीकें हैं। Reason, these are the well expected statistical techniques of research for data analysis of historical data. कारण, ऐतिहासिक डेटा के विश्लेषण के लिए यह शोध की सुस्वीकृत सांख्यिकी तकनीकें हैं। तो सांख्यिकी क्या आपका तकनीकें है। नेक्स्ट अब आपका ऑप्शन है, option A, A is false but R is true. A असत्य है परंतु आर सत्य है। Option B, both A and R are true. A और आर दोनों सत्य है। Option C, A is true but R is false. A सत्य है परंतु आर असत्य है। Option D, both A and R are false. A और आर दोनों असत्य है। तो राइट आंसर क्या होगा? राइट आंसर आपका है A is true but R is false. A सत्य है परंतु आर असत्य है। ऑप्शन सी जो होगा इसका राइट आंसर है, राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 23। क्वेश्चन 23 आपका दिया गया है, तो इसमें ये भी आपका असर्शन वाला आपका क्वेश्चन है। असर्शन है आपका Performance based budgeting demands that the objectives and goals of agency by clear and performance measures and target to put in place. अभिकथन है, निष्पादन आधारित बजटन की मांग होती है कि एजेंसी के उद्देश्य एवं लक्ष्य स्पष्ट और निष्पादन उपायों तथा लक्ष्य स्पष्ट हो और निष्पादन उपायों तथा लक्ष्य को ठीक से क्या करे, प्रतिष्ठापित किया जाए। रीजन में दिया गया अब आपका the key to success firmly rely upon its clear sense of mission and objectives which the funding agencies have propose to reach him, propose to reach them. Next page पर आपका तर्क है। पहले तर्क में देखते हैं आपका कारण जो आपका है सफलता की कुंजी उसके लक्ष्य एवं उद्देश्यों जो कि निधियन एजेंसियों ने पूरा प्रस्ताव किया है कि स्पष्ट अर्थ पर निर्भर करती है। तो कोट्स या कूट आपको दिया गया है। Option A, A is true but R is false. A सत्य है परंतु आर असत्य है। Option B, A is false but R is true. A असत्य है परंतु आर सत्य है। ऑप्शन सी है आपका both A and R are true. A और आर दोनों सत्य है। Option D both, option D आपका both A and R are false. A और आर दोनों असत्य है। तो राइट आंसर क्या होगा? राइट आंसर आपका both A and R are true. A और आर दोनों सत्य है। तो ऑप्शन सी जो होगा इसका राइट आंसर ऑप्शन सी। चलिए नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 24।
क्वेश्चन 24 में आपका दिया गया असर्शन है आपका। असर्शन में क्या आपका approaches to research is not dependent on epistemologies. अभिकथन में आपका शोध के उपागम ज्ञान मीमांसाओं पर निर्भर नहीं है। Reason, scientific research relies on the application of the scientific method. कारण है वैज्ञानिक शोध वैज्ञानिक पद्धति के अनुप्रयोग पर भरोसा करते हैं। तो भरोसा क्या, भरोसा आपका करता है। नेक्स्ट अब आपका है कूट में आपका दिया गया ऑप्शन है। अब आपका both A and R are true, A और आर दोनों सत्य है। Option B both A and R are false, A और आर दोनों शायद सत्य है। Option C A is true and R is false, A सत्य है और आर असत्य है। Option D R is true and A is false, R सत्य है और ए क्या आपका असत्य है। तो राइट आंसर क्या होगा? राइट आंसर आपका both A and R are true, A और आर दोनों सत्य है। ऑप्शन बी जो होगा इसका राइट आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 25। क्वेश्चन 25 में दिया गया आपका match the following evaluation criteria of print materials. मुद्रित सामग्री के निम्नलिखित मूल्यांकन मापदंडों को सुमेलित कीजिए। ये आपका लिस्ट फर्स्ट है, सूची फर्स्ट, ये लिस्ट सेकंड यानी सूची सेकंड आपका दिया गया है। पहला ए अब आपका अथॉरिटी, प्राधिकार, जो प्राधिकार आपका होगा ये क्या होता है? ये आपका होता है Publishers रेपुटेशन, प्रकाशक की प्रतिष्ठा, प्रकाशक की प्रतिष्ठा। बी अब आपका स्कोप यानी क्षेत्र, क्षेत्र क्या होता है? क्षेत्र आपका होता है स्टेटेड पर्पोज, कथित उद्देश्य। सी आपका है फॉर्मेट, फॉर्मेट क्या होता है? फॉर्मेट, फॉर्मेट आपका होगा टाइपोग्राफी, मुद्रण कला। डी आपका है अरेंजमेंट, व्यवस्थापन, तो ये आपका होगा क्रॉस रेफरेंस, प्रति संदर्भ इसका है। तो जो आपका सीक्वेंस बनता है, ये क्वेश्चन जो आपका इम्पोर्टेंट है, क्वेश्चन नंबर 25। तो जो आपका क्वेश्चन है 25, इसका सीक्वेंस आपका बनता है थर्ड, सेकंड, फर्स्ट और फोर्थ, ये आपका सीक्वेंस बनेगा। चलिए नेक्स्ट पेज पर आपके ऑप्शन में देखते हैं। ऑप्शन ए, ऑप्शन ए आपका पहले second, third, first, fourth. Option B first, fourth, second, third. Option C third, second, first, fourth. Option D third, fourth, second, first. तो राइट आंसर क्या होगा? राइट आंसर आपका third, second, first, fourth. Option C इसका राइट आंसर होगा। ऑप्शन सी क्या आपका राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 26। क्वेश्चन नंबर 26 में आपका दिया गया है, ये भी आपका मैच द फॉलोइंग है, मिलान आपको करना है। इसमें क्या करना है आपको? मिलान करना है।
मिलान में आपको क्या करना है, चलिए मिलान में इसमें आपको सबसे पहले जो आपका दिया गया है लिस्ट, इसमें आपका मैच द फॉलोइंग है, मिलान आपको करना है किसका, लिस्ट फर्स्ट और लिस्ट सेकंड। लिस्ट सो जो दिया गया आपका इसका मिलान आपको करना है। सबसे पहले आपका दिया गया है सोशल माइक्रोस्कोप, तो जो सोशल माइक्रोस्कोप होता है वो क्या होगा, केस स्टडी मेथड। फिर आपका बी फंडामेंटल रिसर्च, मौलिक शोध, तो मौलिक शोध क्या होगा, मौलिक शोध आपका नॉलेज फॉर नॉलेज, ज्ञान के लिए क्या, ज्ञान के लिए ज्ञान। सी अब आपका एक्सपोस्ट फैक्टो रिसर्च, पश्चादर्शी शोध, पश्चादर्शी दर्शी शोध यह होगा आपका। ये क्या होता है, नो कंट्रोल ओवर वेरिएंस, विसंगति पर कोई नियंत्रण नहीं। डी अब आपका मल्टी स्टेज रैंडम सैंपलिंग सेक, यह आपका जो बचता है लास्ट क्लस्टर टेक्निक, गुच्छ तकनीक। तो इसका जो सीक्वेंस आपका बना थर्ड, फोर्थ, सेकंड और फर्स्ट आपका सीक्वेंस बनेगा, थर्ड फोर्थ सेकंड फर्स्ट। चलिए नेक्स्ट पेज पर आपके ऑप्शन दिए गए हैं, option A first second third fourth, option B third fourth second third, option C second third first fourth, option D fourth first second fourth. तो इसका जो आपका ये आपका होगा इसमें थर्ड राइट आंसर क्या आपका, राइट आंसर आपका third fourth second first, option इसमें ये आपका फर्स्ट है, ये आपका फर्स्ट है। तो इसका जो आपका राइट आंसर है, राइट आंसर क्या होगा, राइट आंसर आपका ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है twenty seven, question number twenty seven आपका दिया गया match the following characteristic of D B M S with respective activity. D B M S की विशेषताओं को उनकी अपनी गतिविधि के साथ आपको सुमेलित करना है, सुमेलित आपको करना होगा। चलिए इसमें जो आपका लिस्ट क्वेश्चन 27 में दिया गया match the following characteristics of D B M S with respective activity. D B M S की विशेषताओं को उनकी अपनी गतिविधि के साथ आपको क्या करना है, सुमेलित आपको करना है। तो चलिए ऑप्शन पहले आपका लिस्ट फर्स्ट और लिस्ट सेकंड दी गई है, सूची फर्स्ट और सूची सेकंड। तो ए है अब आपका रिडक्शन ऑफ रिडंडेंसी, समधिकता में कमी, किसमें, समधिकता में आपकी कमी, तो ये आपका होगा सेंट्रलाइज्ड कंट्रोल, केंद्रीकृत नियंत्रण। बी अब आपका डेटा शेयरिंग, डेटा सहभागीकरण, डेटा जो आपका सहभागीकरण है ये क्या होगा, ये आपका होगा नंबर ऑफ एप्लीकेशन प्रोग्राम्स, अनुप्रयोग कार्यक्रमों की संख्या। सी अब आपका डेटा इंटीग्रिटी, डेटा एकीकरण। तो डेटा एकीकरण में क्या होगा? डेटा एकीकरण में आपका होगा एक्यूरेट एंड कंसिस्टेंट डेटा, विशुद्ध तथा संगत डेटा। डी अब आपका डेटा सिक्योरिटी, डेटा सुरक्षा। तो डेटा सुरक्षा में क्या होगा? इनक्रिप्शन। तो इसमें सीक्वेंस क्या बना? सीक्वेंस आपका बनता है second third, second third fourth और फर्स्ट आपका सीक्वेंस बनता है क्वेश्चन नंबर 27 का। चलिए अब हम देखते हैं कौन से ऑप्शन में सीक्वेंस आपको दिया गया है। ऑप्शन ए बच्चों, ऑप्शन है अब आपका second third fourth first, option B fourth third second first, option C third fourth first second, option D first second fourth third. तो राइट आंसर क्या होगा? राइट आंसर इसका आपका है second third fourth first, option A right answer है। नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 28, क्वेश्चन नंबर 28 दिया गया है। इसमें आपका क्वेश्चन 28 में मैच द फॉलोइंग, निम्नलिखित का मिलान कीजिए। लिस्ट फर्स्ट और लिस्ट सेकंड आपकी दी गई है, सूची फर्स्ट और सूची सेकंड इसमें आपका है। पहले आपका ए नंबर पर क्या आपका ए नंबर पर आपका दिया गया है नादिर टू असेंडिंग, अधोबिंद से आरोहण, अधोबिंद से क्या आपका आरोहण। तो इसका क्या होगा? इसका आपका होगा इम्पेरिकल, इम्पेरिकल अनुभाविक। फिर आपका बी असेंडिंग टू जेनिथ, आरोहण से शिरोबिंदु तक। तो ये क्या होगा? ये आपका होता है हाइपोथेसिसाइंग, प्राक कल्पना तैयार करना। सी अब आपका जेनिथ टू डिसेंडिंग, शिरोबिंदु से अवरोहण, ये क्या होगा? ये आपका होता है डिडक्टिव, निगमनिक। फिर आपका डी डिसेंडिंग टू नादिर, अवरोहण से अधोबिंद तक, अवरोहण से क्या अधोबिंद तक, ये आपका वेरिफिकेशन होगा, सत्यापन आपका होगा। तो सीक्वेंस क्या बना? सीक्वेंस आपका बनता है फोर्थ फर्स्ट थर्ड और सेकंड आपका सीक्वेंस है। चलिए नेक्स्ट पेज पर आपके ऑप्शन में मैच करते हैं सीक्वेंस को। Option A first third second fourth, option B second fourth first third, option C third first fourth second, option D fourth first third second. तो राइट आंसर क्या होगा इसका? जो राइट आंसर आपका ऑप्शन डी ही राइट है, जिसमें आपका सीक्वेंस मैच करता है फोर्थ फर्स्ट थर्ड सेकंड। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन क्या होगा? क्वेश्चन नंबर 29 वाला आपका क्वेश्चन है, मैच द फॉलोइंग आपको करना है, निम्नलिखित का आपको मिलान करना है। लिस्ट फर्स्ट और लिस्ट सेकंड आपको दी गई है। तो लिस्ट फर्स्ट में क्या दिया गया आपका? लिस्ट फर्स्ट में अब आपका दिया गया है आउटडेटेड Information, आउटडेटेड Information आपका दिया गया है। तो जो आउटडेटेड जो आपका Information है।
ये क्या होगी? जो आपका गतावधिक सूचना है ये आपका होता है ऑब्सोलीट Information, अप्रचलित सूचना। बी आपका है कंडेंस्ड Information, संघनित सूचना। ये क्या होगी? ये आपका होगी कंप्रेसिबल Information, संपीड्य सूचना। फिर आपका सी मैसेज, संदेश, संदेश क्या होगी? अंडरस्टैंडिंग, समझ। फिर आपका डी विंटेज मॉडल, तो विंटेज मॉडल क्या होगी? Information डिफ्यूजन, सूचना प्रसरण। तो इसका जो सीक्वेंस आपका बनता है सेकंड, थर्ड, फोर्थ और फर्स्ट आपका सीक्वेंस बना, सेकंड, थर्ड, फोर्थ, फर्स्ट। चलिए नेक्स्ट पेज पर आपके ऑप्शन से मैच करते हैं। Option A fourth third second first, option B first second fourth third, option C third fourth second first, option D second third fourth first. तो राइट आंसर क्या होगा? राइट आंसर इसका ऑप्शन डी है आपका सेकंड थर्ड फोर्थ फर्स्ट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है question number thirty, arrange the following according to their year of emergence. निम्नलिखित को उसके उद्गमन के अनुसार व्यवस्थित कीजिए। तो उद्गमन के अनुसार आपको व्यवस्थित करना है। पहला आपका दिया गया है लीशा, लीशा होगा। दूसरे पर आपका दिया गया डिसोसिएशन एब्स्ट्रैक्ट इंटरनेशनल। फिर आपका है तीसरा इंडियन साइंस एब्स्ट्रैक्ट। चौथा आपका Indian library and information abstract. तो जो आपका दिया गया इसमें, तो इसे आपको ईयर के वाइज आपको अकॉर्डिंग ईयर क्या लगाना, अरेंज आपको करना है किसके, यानी इमरजेंस उद्गमन के अनुसार आपको व्यवस्थित करना है। तो जो आपका दिया गया है लीशा, तो लीशा जो आपका लीशा होता है, लीशा की हम फुल फॉर्म देखते हैं। लीशा की आपकी फुल फॉर्म होगी library. लीशा की फुल फॉर्म क्या होती है? library. लीशा की आपकी फुल फॉर्म होगी library and information science, library and information, information science, library and information science abstract, science abstract 1950। Year क्या होगी इसकी? 1950, 1950। बी पर आपका है जो डिसोसिएशन एब्स्ट्रैक्ट इंटरनेशनल, इंटरनेशनल, तो इसकी जो आपकी ईयर है वो आपके 1938, 1938। फिर आपका है, फिर आपका जो थर्ड नंबर पर आपका दिया गया है, तीसरे नंबर पर क्या है आपका इंडियन साइंस एब्स्ट्रैक्ट, तो जो इसकी ईयर है आपकी 1965, उन्नीस सौ पैंसठ यानी 1965। और जो आपका ये ऑनलाइन आपका अवेलेबल हुआ, उपलब्ध हुआ ऑनलाइन की अगर हम बात करें कब की, जब ऑनलाइन ये आपका अवेलेबल हुआ तो ऑनलाइन ये आपका आया 2000 में, 2000 में 2000 में आपका ऑनलाइन आया। फिर आपका लास्ट बचता है Indian library and information science abstract. तो जो ये आपका है इंडियन library, इसकी जो ईयर है आपकी 1969। तो जो इसका सीक्वेंस आपको ईयर वाइज आपको लगाना है, तो ईयर वाइज आपका कैसे लगेगा, सबसे पहले तो आपका आएगा ये सेकंड नंबर का आपका 1938 वाला पहले आया, क्योंकि जो ईयर है आपकी डिसर्टेशन एब्स्ट्रैक्ट इंटरनेशनल की 1938 में है। इसके बाद आपका जो लास्ट सेकंड नंबर पर जो आपका आएगा लीशा आएगा, लीशा आपका इसकी ईयर आपकी 1950 दी गई है। फिर आपका तीसरे नंबर पर आपका आएगा इंडियन साइंस एब्स्ट्रैक्ट, इसकी जो ईयर है आपकी 1965 है। फिर आपका चौथे नंबर पर तो आपका है ही Indian library and information science abstract 1969। तो जो इसका सीक्वेंस आपका बना सेकंड फर्स्ट थर्ड फोर्थ आपका सीक्वेंस बनता है। चलिए नेक्स्ट पेज पर इसके ऑप्शन में से मैच करते हैं हम सीक्वेंस को। ऑप्शन ए, ऑप्शन ए अब आपका ऑप्शन ए में क्या आपका third fourth second first, option B fourth third first second, option C second first third fourth, option D first second third fourth. तो राइट आंसर क्या होगा इसका, जो राइट आंसर है आपका सेकंड फर्स्ट थर्ड फोर्थ आपका ऑप्शन सी में आपका मैच करता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 31। क्वेश्चन 31 में दिया गया सिस्टमेटिक सैम्पलिंग इज व्यवस्थित प्रतिचयन क्या है। तो व्यवस्थित जो आपका प्रतिचयन है वो क्या होगा, पहला आपका दिया गया है A, A A type of probability sampling, प्रायिकता के प्रकार का प्रतिचयन। सेकंड है A type of non probability sampling, अप्रायिकता के प्रकार का प्रतिचयन। तीसरा है आपका ए, तीसरा क्या होगा, in which first unit is selected randomly, जिसमें प्रथम इकाई का यादृच्छिक रूप से चयन होता है। चौथा selected on the basis of specified characteristic, निर्धारित विशेषताओं के आधार पर चयनित। तो इसका जो सीक्वेंस आपका बनेगा, सीक्वेंस जिसमें आपका पूछा गया व्यवस्थित प्रतिचयन क्या है, तो जो व्यवस्थित जो आपका प्रतिचयन है वो कौन-कौन सा आपका है, तो जो आपका है सबसे पहले A type of probability sampling, प्रायिकता के प्रकार का प्रतिचयन। फिर आपका दूसरा है in which first unit is selected randomly, जिसमें प्रथम इकाई का यादृच्छिक रूप से क्या होता है आपका चयन होता है। तो पहला और तीसरा आपका सही होगा। चलिए अब हम ऑप्शन में देखेंगे कौन से ऑप्शन में आपका मैच करता है।
Option A first and third are correct, तो पहला तीसरा क्या आपका सही है। Option B first and fourth are correct, option C third and fourth are correct, option D second and fourth are correct. तो राइट आंसर क्या है? राइट आंसर आपका पहला है, पहले में आपको पहला और तीसरा सही आपका दिया गया, करेक्ट आपका दिया गया, यही आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है question number thirty two, question number thirty two आपका दिया गया। क्वेश्चन थर्टी टू में है आपका women are more in library profession than man, identify the variable in the statement. पुस्तकालय के व्यवसाय में पुरुषों की अपेक्षा स्त्रियां ज़्यादा है, इस कथन में चर की पहचान करें। तो किसकी पहचान आपको करनी है? चर की पहचान करनी है। पहला आपका है मैन, ये क्वेश्चन आपका इम्पोर्टेंट है, क्वेश्चन नंबर थर्टी टू। पहला आपका है man and women are independent variable, पुरुष एवं स्त्रियां स्वतंत्र चर है, इंडिपेंडेंट है। दूसरा आपका man and women are dependent variable, पुरुष एवं स्त्रियां आश्रित चर है। तीसरा आपका library profession is a dependent variable, पुस्तकालय व्यवसाय आश्रित चर है। चौथा आपका है library profession is an independent variable, पुस्तकालय व्यवसाय स्वतंत्र चर है। तो बताइए कौन कौन सा आपका इसमें स्टेटमेंट जो आपका कथन है, जो आपका वाक्य दिया गया इसमें कौन कौन सा आपका सही होगा। तो अगर हम सही की बात करते हैं तो सही इसमें एक तो आपका man and women are independent variable, जो पुरुष और स्त्रियां होती है वो क्या है, स्वतंत्र आपकी चर है। फिर आपका दूसरा है library जो प्रोफेशन है आपका वो भी आपका डिपेंडेंट वेरिएबल है, पुस्तकालय व्यवसाय भी आपका आश्रित चर है। तो पहला और तीसरा जो होगा आपका सही होगा, फर्स्ट थर्ड आपका करेक्ट होगा। चलिए नेक्स्ट ऑप्शन में देखते हैं, मैच हम करने वाले हैं। Option A first third are correct, पहला तीसरा सही है। Option B first and fourth are correct, पहला और चौथा सही है। Option C second and third are correct, दूसरा और तीसरा सही है। Option D second and fourth are correct, दूसरा और चौथा सही है। तो राइट आंसर क्या होगा? राइट आंसर आपका ऑप्शन ए है, first and third are correct, पहला और तीसरा सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे अब हम। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है question number thirty three. Question thirty three में दिया गया which of the following association have sponsored the text encoding initiative TED. निम्नलिखित में से कौन से संघों ने text encoding initiative T A I को प्रायोजित किया है? पहला आपका दिया गया ए सी एल। तो ए सी एल क्या होगा? ए सी एल के अगर हम फुल फॉर्म की बात करते हैं तो इसकी फुल फॉर्म होगी एसोसिएशन, फुल फॉर्म है आपकी association of Christian Christian association of Christian librarians, librarians. Second number पर आपका दिया गया ए सी आर एल। तो इसकी जो फुल फॉर्म होती है एसोसिएशन आपका सेम है of college, association of college and research, research आपका होगा। फिर आपका है A L L C, A L L C आपका दिया गया है और ए सी एच आपका दिया गया है। तो इसमें जो आपका सही होगा, कौन कौन सा आपका इसमें सही होगा, तो इसमें आपका सही एक तो एशियल है, एशियल के बाद आपका ए एल एल सी है और ए सी एच, पहला, तीसरा और चौथा जो होगा आपका सही है, पहला, तीसरा, चौथा। चलिए नेक्स्ट पेज पर आपके ऑप्शन से मैच करने करेंगे अब हम। Option A first second and third are correct, पहला दूसरा तीसरा सही है। Option B second third and fourth are correct, दूसरा तीसरा और चौथा सही है। Option C first fourth and second are correct, पहला चौथा और दूसरा सही है। ऑप्शन डी पहला तीसरा एंड चौथा आर करेक्ट, पहला तीसरा और चौथा सही है। तो राइट आंसर क्या आपका, यही आपका राइट आंसर है। इसमें आपका दूसरे के छोड़ के दो और तीनों के तीनों आपके करेक्ट है, सही है। नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है question number thirty four. Question number thirty four है which of the following are called path finders to the literature. निम्नलिखित इसमें आपका दिया गया है, निम्नलिखित का क्या आपका, निम्नलिखित में से कौन साहित्य के पाथ फाइंडर्स मार्ग खोजी कहलाते हैं। तो मार्ग जो खोजी है वो कौन आपके कहलाएंगे, मार्ग खोजी की हम बात कर रहे हैं, तो मार्ग खोजी कौन कौन आपके कहलाएंगे। पहला आपका दिया गया है बिब्लियोग्राफी ग्रंथ सूची, दूसरा आपका कैटलॉग पर सूची, तीसरा है सेल्फ लिस्ट सेल्फ सूची, चौथा इंडिसेस एंड एब्स्ट्रैक्ट अनुक्रमणिका तथा सार। तो इसमें आपका कौन कौन सा सही होगा, एक तो आपका बिब्लियोग्राफी ग्रंथ सूची आपका सही है, और ग्रंथ सूची के बाद आपका कौन सा सही होगा, इसमें इंडिसेस एंड एब्स्ट्रैक्ट अनुक्रमणिका तथा सार। तो पहला और चौथा जो आपका होगा करेक्ट है, सही आपका होगा, करेक्ट या फिर सही आपका है। तो ये इसका राइट आंसर है, पहला और चौथा। चलिए नेक्स्ट पेज पर आपके ऑप्शन से मैच करेंगे। Option A first and second are correct, पहला और दूसरा सही है। Option B first second and fourth are correct, पहला दूसरा और चौथा सही है। Option C first and fourth are correct, पहला और चौथा सही है। Option D second and third are correct, दूसरा और तीसरा सही है।
राइट आंसर क्या आपका? राइट आंसर है आपका पहला और चौथा क्या आपका सही है, करेक्ट है। तो ऑप्शन सी जो होगा इसका राइट आंसर है, ऑप्शन सी। चलिए नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है question number thirty five. Question number thirty five है, which of the following are the core content of ISI web of knowledge. ISI web of knowledge की कोर विषय वस्तु निम्नलिखित में से कौन सी है? पहला अब आपका दिया गया करंट कंटेंट, वर्तमान विषय वस्तु। दूसरा है आईएसआई प्रोसीडिंग, आईएसआई कार्य विवरण। तीसरा है डरवेंट Information इंडेक्स, सूचना अनुक्रमणिका। चौथा है आपका एग्रीकोला, चौथा क्या आपका एग्रीकोला आपका दिया गया है। तो इसमें आपका कौन कौन सा आपका इसमें सही है? एक तो आपका करंट कंटेंट आपका सही है, वर्तमान विषय वस्तु सही होगा, फिर आपका आईएसआई प्रोसीडिंग भी सही है और तीसरा आपका डरवेंट Information इंडेक्स भी सही है। तो इसका पहला, दूसरा और तीसरा आपका सही होगा, यानी चौथे को छोड़ के बाकी तीनों आपके सही है, करेक्ट है, राइट है। नेक्स्ट पेज पर आपके ऑप्शन से मैच करेंगे। Option A first fourth and third, option B first second and third, option C second third fourth, option D first second और फोर्थ। तो राइट आंसर क्या आपका? Option B first second third आपके ऑप्शन बी में ही मिले हैं, यही आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या आपका? Question number thirty six, the measure of certainty और प्रेडिक्टेबिलिटी इज कॉल्ड एज. निश्चितता अथवा पूर्ण नियमितता का माप क्या कहलाता है? ए अब आपका एंट्रोपी, निर्जीव तत्व एंट्रोपी, बी फीडबैक बैंक प्रतिपुष्टि, सी रिडंडेंसी रिहेंसी समाधिकता, डी अब आपका डिसोसिएशन विकृति, डिसोसिएशन या विकृति हम इसको बोल सकते हैं। तो इसमें आपका कौन सा सही है? इसमें आपका सही है रिडंडेंसी, रिहेन सी समाधिकता जो होगा इसका राइट है। तो ऑप्शन सी राइट है। ये क्वेश्चन आपका इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है question number thirty seven, a characteristic in which information tend to leak and the more it leaks the more we have is. वह कौन सी विशेषता है जिसके अंतर्गत सूचना का रिसाव होने लगता है और जितना ज़्यादा रिसाव होता है उतना ज़्यादा हमारे पास होती है। ए अब आपका सिनर्जेटिक कैरेक्टरिस्टिक सहक्रियाशील विशेषताएं, बी डिफ्यूजिव कैरेक्टरिस्टिक विसरणशील विशेषताएं, सी कंप्रेसिबल कैरेक्टरिस्टिक संधावी विशेषताएं, डी शेयरेबल कैरेक्टरिस्टिक सहभागी विशेषताएं। तो राइट आंसर क्या होगा? राइट आंसर आपका है डिफ्यूजिव कैरेक्टरिस्टिक विसरणशील विशेषताएं, ऑप्शन बी राइट आंसर है। ऑप्शन बी क्या है इसका राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है question number thirty eight. Question number thirty eight आपका दिया गया है एस्टिनफो स्टैंड फॉर। एस्टिनफो N C T I N का तात्पर्य है, तो बताइए क्या तात्पर्य होगा। ऑप्शन ए अब आपका Asian scientific and technology information network associate है आपका। Option B association of scientific and technology information scientist in Asia. C अब आपका सी ऑप्शन में क्या दिया गया, international network for exchange of science and technology information. आगे अब आपका दिया गया है international network for exchange of science and technology information. D regional network for the exchange of information and experience in science and technology in Asia and Pacific and the Pacific. तो राइट आंसर क्या आपका ऐश एस्टिनो की जो फुल फॉर्म होगी, ये इसका जो तात्पर्य है आपका क्या होता है, तात्पर्य आपका जो है रीज ऑप्शन डी, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। ऑप्शन डी क्या आपका राइट आंसर होगा। Regional network for the exchange of information and experience in science and technology in Asia the Pacific. तो ऑप्शन डी राइट आंसर है। चलिए ये आपका लास्ट क्वेश्चन बचता था। आपको क्लास कैसी लग रही है ये कमेंट करके आप ज़रूर बताइएगा। जो भी बच्चा चैनल पर नया है सबसे पहले वो चैनल को Subscribe कर लीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आप शेयर कीजिए। Thank you.